एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। सबसे पहले उस भाई को कॉन्ग्रेचुलेशन जिसने फर्स्ट लाइक और फर्स्ट कमेंट किया है, वो हंड्रेड रुपीज़ जीत चुका है। और जो भी भाई बीच में एक और मैं कमेंट सेलेक्ट करूंगा, मेरे हिसाब से जो भी मेरे को कमेंट बेस्ट लगेगा उसको भी मैं हंड्रेड रुपीज़ दूंगा। तो आपको कमेंट करना है और लाइक जो करेगा साथ के साथ उसी को गिव अवे मिलेगा। तो आज के मैच में अपन यहाँ पर बात करने वाले हैं जो न्यू टीम आने वाली दोनों बोहेमियन और यूनाइटेड सीसी के बीच में मुकाबला होगा। मुकाबला स्टार्ट होगा बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर। पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी, बस वीडियो को आपको लास्ट तक वॉच करना है। और उससे भी ज़रूरी काम, अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो आप बहुत कुछ मिस कर रहे हो, क्योंकि वहां पर आपको फाइनल टीम तो मिलती है, उसके अलावा आपको वहां पर बैटिंग ऑर्डर और कुछ प्लेयर ऐसे हैं जिनके मेरे को अभी स्टेट्स नहीं मिले, अगर वो खेलते हैं तो उनके भी स्टेट्स आपको वहीं पर मिलेंगे और गिव अवे का विनर का अनाउंसमेंट भी वहीं पर होगा। टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है, एक तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में भी सबसे पहले कमेंट में आपको टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप टेलीग्राम चैनल को ईजिली ज्वाइन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन से भी और कमेंट सेक्शन में अगर आप जाओगे तो सबसे पहला कमेंट जो मिलेगा उसमें भी लिंक मिल जाएगा। मुकाबला बारह पैंतालीस पर स्टार्ट होगा, सेम ग्राउंड पर मैच है, बैलेंस सरफेस है, कोई ज़्यादा इसमें टाइम वेस्ट करना नहीं है क्योंकि आर्टिफिशियल विकेट होती है वो। बोहेमियन की टीम की बात कर लेते हैं पहले, तो यहाँ से ओपन कर सकते हैं गुरु सिंह और साहिल ग्रोवर। गुरु सिंह की बात करें तो देखो टी टेन के इसने सिर्फ चार मुकाबले खेले हैं, लेकिन उसके अंदर ना चौहत्तर रन है, चौबीस का एवरेज है और दो विकेट है छः ओवर डाल के। और अभी हाल ही में इसने क्लब टी ट्वेंटी के सात मैच खेले जिसमें एक सौ पैंतालीस, उनतीस का एवरेज, चार विकेट है, तेईस ओवर डाल के। तो गुरु सिंह ऐसा प्लेयर है जो कि आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों देगा। साहिल ग्रोवर अगर ओपन करते हैं तो ट्राई कर सकते हो, अदरवाइज कुछ खास प्लेयर है नहीं। सैंतीस टी टेन में चार सौ ग्यारह, पंद्रह का एवरेज, पाँच विकेट है, बॉलिंग उतनी करवाते भी नहीं है ये। दो हज़ार बाईस के अंदर आप देखो सोलह मैच में सिर्फ एक सौ उनसठ है, जबकि टी ट्वेंटी में ग्यारह मैच में दो सौ सत्रह, इकतीस का एवरेज, एक विकेट है। साजिब भुइयान एक बहुत अच्छा ऑलराउंडर प्लेयर है, अड़तीस मुकाबलों में चार सौ अंठानवे रन, तीस विकेट है, पैंसठ ओवर डाल के। दो हज़ार तेईस में छः मैच में चौवालीस, पाँच विकेट है, नौ ओवर डाल के। सीबीसी का बहुत अच्छा चॉइस रहेगा ये। जाहिद महमूद है, तीस टी टेन में तीन सौ तिरपन, उन्नीस का एवरेज है, दो हज़ार बाईस के अंदर ग्यारह मैच में छियानवे रन, टी ट्वेंटी में आठ मैच में एक सौ चौबीस रन है। जावेद इकबाल ये एक top class medium pace bowler है, इकतीस मैच में एक सौ अट्ठासी, सोलह विकेट है, चौवन ओवर डाल के। और दो हज़ार बाईस के अंदर ना ग्यारह मैच में अठारह रन, सात विकेट है, इक्कीस ओवर डाल के, बढ़िया रिकॉर्ड है इनका। अली वकर आएंगे यहाँ पर, पच्चीस मैच में अठारह विकेट है, बयालीस ओवर डाल के। और दो हज़ार इक्कीस के अंदर तेरह मैच में सात विकेट है, इक्कीस ओवर डाल के। तो ये भी दो ओवर की बॉलिंग करवा सकता है। देखते हैं क्योंकि इनकी टीम में बॉलिंग के ऑप्शन थोड़े से ज़्यादा मेरे को लग रहे हैं। सकलैन मुख्तार तेईस मैच में एक सौ निन्यानवे, दो विकेट है, दो हज़ार बाईस में सात मैच में तीस रन, जीरो विकेट है, बॉलिंग उतनी करवाता नहीं है। कपिल कुमार चौदह टी टेन में तेईस रन, पाँच विकेट है, अठारह ओवर डाल के। दो हज़ार बाईस में आठ मैच में तीन विकेट है और सिर्फ दस ओवर डाले हैं, जबकि टी ट्वेंटी में भी चार मैच में एक विकेट है, तो इसको उतनी बॉलिंग नहीं दे रही टीम।
रविंद्र सिंह बेस्ट है, तेईस मैच में बासठ रन सात विकेट है, उनतीस ओवर डाल के। 2022 में छः मैच में दो विकेट है। टी ट्वेंटी में आठ मैच में एक सौ छियालीस छः विकेट है। टी ट्वेंटी में हाल फिलहाल में बॉलिंग करवा के आए हैं, अगर इनके मेन बॉलर नहीं खेलेंगे ना तो ये आपको बॉलिंग करवाता नजर आएगा। सौरभ काकरिया चौदह मैच में नौ विकेट है, पंद्रह ओवर डाल के। 2021 में आठ मैच में नौ विकेट है, पंद्रह ओवर डाल के। और टी ट्वेंटी में सात मैच में सात विकेट है। अब्दुल फराद ये मेरे हिसाब से दो ओवर कंफर्म डालेगा और डेथ में भी आ सकता है। तैंतीस मैच उनतालीस विकेट है, 2022 में उन्नीस मैच में तेईस विकेट है। अभी के लिए मैं किस किस को रख रहा हूँ, मैं रखूंगा गुरु सिंह, साजिब भुयान, जावेद इकबाल, नीचे से मैं यहाँ पर टीम में रखने वाला हूँ अब्दुल फराद। इसके अलावा यहाँ से आप टीम में रख सकते हो अली वकर को, ये भी एक अच्छा प्लेयर मेरे को लग रहा है। बाकी बेंच पर जो प्लेयर है उनके भी स्टैट्स मैं आपको बता दूं ताकि कोई भी अगर खेलता है तो आपको दिक्कत नहीं होगी। दिनेश ठाकुर है, टी टेन में दो मैच में जीरो विकेट है, दो ओवर डाल के। टी ट्वेंटी में आठ मैच में छियालीस चार विकेट है, पंद्रह ओवर डाल के। इमाम इम, इमरान उल हक है, ग्यारह टी टेन में उन्नीस रन छः का एवरेज जीरो विकेट है। टी ट्वेंटी में आठ मैच में उनतालीस, खास रिकॉर्ड है नहीं। कमलदीप सिंह उन्नीस टी टेन में तीन विकेट है, दो हज़ार बाईस में नौ मैच में दो विकेट है। टी ट्वेंटी में आठ मैच में सैंतालीस पाँच विकेट है, ज़्यादा बॉलिंग मिलती नहीं है। सुरेंद्र प्रसाद छः टी ट्वेंटी के मैच में सौ रन और आठ विकेट है, चौदह ओवर डाल के, ऑफ स्पिन बॉलर है। वसीम सरदार सत्रह टी टेन में चार विकेट है और टी ट्वेंटी में सात मैच में एक विकेट है। जिसन अजीम, अगर ये बंदा खेलता है तो अच्छी बॉलिंग करवाता है, छः मैच में दस विकेट है। देखो छः मैच में इसने पूरे चार चार ओवर डाले, चौबीस ओवर और दस विकेट ले गया है। एमडी मुशफिकुर रहमान आठ मैच में एक सौ इकहत्तर दो विकेट है, बारह ओवर डाल के, बैटिंग अच्छी कर सकता है अगर टॉप ऑर्डर में मौका मिलता है। प्रताप आर जगतप चौदह टी टेन में चौदह रन, दो हज़ार बाईस में एक मैच में did not bat, T twenty में पाँच मैच में बाईस रन। आकिफ उल हक छः टी ट्वेंटी में छब्बीस रन एक विकेट है और अरीफ जावेद तीन टी ट्वेंटी में चार विकेट है। अशोक रेड्डी पाँच मैच में सत्ताईस चार विकेट है, आठ ओवर डाल के। और यहाँ से देख सकते हो कस्तिजपुरी पाँच मैच में बत्तीस जीरो विकेट है, तीन ओवर डाल के। मोहम्मद मिथुन तीन मैच में पंद्रह रन है। मोहम्मद उस्मा पाँच मैच में तिरपन रन और मोहम्मद अली दो मैच में एक रन। तौकीर सरदार दो टी टेन में did not bat. बाकी के चार प्लेयर है, देखो इसका तो मेरे को नाम भी मिला था लेकिन स्टेट्स नहीं थे वहाँ पर। और ये जो बंदा है ये इंग्लैंड वगैरह के क्लब से खेलता है, तो इसका मैं ढूंढूंगा, अगर ये खेलता है तो मैं आपको ढूंढ कर देने की कोशिश करूँगा। बाकी स्टार्टिंग के ओवर डालने चाहिए अब्दुल फराद और काकरिया, डेथ में आने चाहिए बुयान और अली वकर। तो ये तो बात हो गई बीसीसी की टीम की, लगभग सारी चीज़ें मैंने आपको क्लियर कर दी हैं। मेहनत के लिए लाइक ज़रूर कर देना यार, उससे मोटिवेशन बना रहता है। यूसीसी की टीम की बात करूँ तो यहाँ से अभिमन्यु सिंह और ऋतुराज मगारे ओपन कर सकते हैं। अभिमन्यु सिंह की बात करूँ तो सत्ताईस टी टेन में तीन सौ अट्ठासी रन, अठारह का एवरेज, जीरो विकेट है, पाँच ओवर डाल के। दो हज़ार बाईस के अंदर ग्यारह मैच में एक सौ पचपन है और टी ट्वेंटी में नौ मैच में एक सौ निन्यानवे। अगर ओपन करता है साथ के साथ विकेट कीपिंग करता है तो आप पिक कर सकते हो। ऋतुराज मगारे टी टेन का रिकॉर्ड बहुत गंदा है, नौ मैच छप्पन रन एक विकेट है, लेकिन हाल ही में जो टी ट्वेंटी खेल के आ रहा है ना ये अपने क्लब के लिए, वहाँ पर नौ मैच में दो सौ पचहत्तर रन किए थे, तीस के एवरेज से, चार विकेट भी थे। बॉलिंग तो नहीं करवाएगा उतनी ज़्यादा, लेकिन बैटिंग अच्छी खासी कर सकता है। तो अगर ये ओपनिंग में मेंशन रहता है ना तो आप इसके ऊपर रिस्क ले सकते हो।
पीयूष सिंह बघेल है, 26 मैच में 402 रन 12 विकेट है 18 ओवर डाल के। 2022 में 11 मैच में 217 7 विकेट है 8 ओवर डाल के। और टी ट्वेंटी में 8 मैच में एक सौ सत्तावन दो विकेट है 3 ओवर डाल के। तो बॉलिंग करवाने के चांस मेरे को इसके कम लग रहे हैं, बैटिंग कर सकता है अच्छी खासी। प्रमोद बगोली ये बॉलिंग करवाएगा। पच्चीस टी टेन में एक सौ नब्बे बारह विकेट है और 2022 में 9 मैच में 106 3 विकेट है 17 ओवर डाल के। टी ट्वेंटी में भी 9 मैच में 135 19 का एवरेज 12 विकेट है 32 ओवर डाल के। आयुष शर्मा 21 टी टेन में 348 7 विकेट है 16 ओवर डाल के। 2022 में 11 मैच में 113 है, नीचे खेलेगा तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। घनश्याम कुमार 19 टी टेन में 60 रन 2 विकेट है और 2022 में 9 मैच में 48 2 विकेट है और टी ट्वेंटी में 9 मैच में 23 रन 14 विकेट है। टी ट्वेंटी में अभी इन्हें इसने ना हाल फिलहाल में अच्छी खासी बॉलिंग कराई है। मुस्तफ़ा नवाब एक विकेट टेकर बॉलर है, 20 मैच में 21 विकेट है 38 ओवर डाल के। 2022 में 9 मैच में 12 विकेट है 18 ओवर डाल के। टी ट्वेंटी में 9 मैच में 9 विकेट है 33 ओवर डाल के। श्यामल जोशी है 24 टी टेन में 99 रन, 2022 में 9 मैच में 26 रन, टी ट्वेंटी में 10 मैच में 132 7 विकेट। अमित पंगाकर है 21 मैच में 26 ही रन है, उतना खास रिकॉर्ड है नहीं। टी ट्वेंटी में भी 9 मैच में 46 ही रन है। जाहिद इकबाल बॉलिंग करवा सकता है, 11 टी टेन में 10 विकेट है पूरे 22 ओवर डाल के। टी ट्वेंटी में 4 मैच में 4 विकेट है 11 ओवर डाल के। अली हसन सितार पावर प्ले में बॉलिंग करवा सकता है, 29 मैच में 18 विकेट है 48 ओवर डाल के। 2022 में 12 मैच में 5 विकेट है, टी ट्वेंटी में 15 मैच में 15 विकेट है 53 ओवर डाल के। तो यहाँ से मैं अभी के लिए रखूँगा अभिमन्यु सिंह, पीयूष सिंह बघेल। पीयूष सिंह बघेल की जगह ना आप अगर रिस्क ले सकते हो तो आप ऋतुराज मगारे के साथ जा सकते हो। बाकी प्रमोद बगोली को रखेंगे अपन। नीचे से यहाँ पर चलें तो यहाँ से मुस्तफ़ा नवाब को रखूँगा, जाहिद इकबाल को रखूँगा और अली हसन सितार को रखूँगा अगर टीम इनकी पहले बॉलिंग करती है तो। बेंच पर जो प्लेयर उनके लिए देख लो, अमनदीप बिंद्रा है, 11 टी टेन में 5 विकेट है 22 ओवर डाल के। टी ट्वेंटी में 7 मैच में 9 विकेट है। अर्पणा शुक्ला 14 टी टेन में 8 विकेट, 2022 में 6 मैच में 4 विकेट और टी ट्वेंटी में 7 मैच में 7 विकेट। मनीष जांगिड़ 4 मैच में 3 विकेट, टी ट्वेंटी में अच्छा करके आ रहा है, 8 में दो सौ उनतालीस सैंतालीस का एवरेज 10 विकेट है 30 ओवर डाल के खेलता है तो ट्रंप बन सकता है। सौरभ अवाती 3 मैच में did not bat और टी ट्वेंटी में 4 मैच में 0 विकेट। यहाँ से वत्सल कंसरा 4 मैच में 8 रन और टी ट्वेंटी में 5 मैच में छियासठ 4 विकेट है। विक्रांत गोडारा टी टेन के 7 मैच में 2 विकेट, टी ट्वेंटी में 6 मैच में इक्यासी 1 विकेट है। चक्रवर्ती चेलप्पा 2 मैच में did not bat. Meet Parekh 3 match में 6 रन, निजो 9 मैच में 36 रन टी ट्वेंटी में और रुपेश वानी 8 मैच में 42 रन 1 विकेट है 7 ओवर डाल के और सुनील जुत्सी 9 मैच में एक सौ उनसठ रन 4 विकेट है 11 ओवर डाल के और राजू का मेरे को रिकॉर्ड कहीं पर भी नहीं मिला। स्टार्टिंग ओवर डालते हैं अली हसन सितार, पी बगोली डेथ में आएंगे मुस्तफ़ा नवाज, जाहिद इकबाल। एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा आपको वीडियो में मेहनत नजर आई होगी। अगर नजर आई है तो वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। अभी यहाँ पर अपन चलते हैं डेमो टीम की तरफ। नेक्स्ट स्लाइड में मैं आपको डेमो टीम दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन होना ज़रूरी है। अगर आप डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन होना चाहते हो, वीडियो के टाइटल में जाना, मोर पर क्लिक करना, आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे, वहां पर आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट्स पर जैसे ही टैप करोगे तो आपको जो सबसे पहला कमेंट मिलेगा उसमें भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। अभी यहाँ पर अपन देख लेते हैं डेमो टीम। डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है अभिमन्यु सिंह, साहिल ग्रोवर, और बैटिंग सेक्शन से गुरु सिंह को रखा है, और ऑलराउंडर सेक्शन से साजी भुयान, मुस्तफ़ा नवाब, पीयूष सिंह बघेल, जावेद इकबाल, पी बगोली को रखा है, और यहाँ से मैंने अब्दुल फराद, जाहिद इकबाल और काकरिया को रखा है। Captain Sajib Bhuiyan, vice captain P Bagoli. लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में दिया हुआ है। धन्यवाद।